वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिए।
UP triple S C PET 2022 के स्कोर कार्ड से Junior assistant यानी कनिष्ठ सहायक, कनिष्ठ लिपिक और सहायक तृतीय स्तर के पदों की जो परीक्षा होनी है, मुख्य परीक्षा, उसकी शॉर्ट लिस्टिंग आ चुकी है। पीटी 2022 स्कोर कार्ड की शॉर्ट लिस्टिंग आ चुकी है। पचपन सौ बारह वैकेंसीज पर ये मुख्य परीक्षा होनी है। इसकी शॉर्ट लिस्टिंग आपने कल देख ही लिया होगा। इस तरीके से नॉर्मलाइज्ड स्कोर पर ये आई थी शॉर्ट लिस्टिंग 14 March 2024 को। पेपर का पैटर्न वगैरह काफ़ी पहले आ चुका था, बारह सौ बासठ पर जो पेपर हुआ था उसी पैटर्न पर ये पेपर होगा और इस तरीके से होगा। तीस प्रश्न यहाँ पर हिंदी परिज्ञान लेखन योग्यता के रहेंगे और कुल अंक इसके तीस ही होंगे। सामान्य बुद्धि परीक्षण पंद्रह प्रश्न पंद्रह अंक के, सामान्य जानकारी बीस मार्क्स की आएगी और करंट अफेयर भी इसी में शामिल होगा। बीस मार्क्स का ही आएगा, बीस क्वेश्चन। कंप्यूटर सूचना प्रौद्योगिकी अलग से जोड़ा गया था बारह सौ बासठ में, यही इसमें फॉलो करेंगे। पंद्रह सवाल इससे आएँगे और इसमें एआई और कुछ नए चीज़ें भी शामिल की गई, मशीन लर्निंग वगैरह। उत्तर प्रदेश राज्य से संबंधित सामान्य जानकारी ये बीस मार्क्स का आएगा और इसमें उत्तर प्रदेश करंट अफेयर भी शामिल होगा। बारह सौ बासठ का ये फाइनल रिजल्ट जो आया था, इसका कट ऑफ आप देख सकते हैं। इस तक लगभग आपको पहुंचना पड़ेगा। आपको सौ में से कम जरूर लग रहा होगा, लेकिन पेपर जो है कठिन स्तर का आया था और कई लोग इसमें काफ़ी कठिनाई महसूस कर रहे थे इसको क्लियर करने में। बारह सौ बासठ का ये पेपर आया था, मैं आपको जो दिखा रहा हूँ इस तरीके का, और इसमें जैसे एआई वाली चीज़ें पूछी गई थी, साइबर सिक्योरिटी वाली जो नई चीज़ें पूछी गई थी, उसमें कई लोगों को काफ़ी समस्या हो रही थी। और जो सामान्य जानकारी वाले भी सवाल थे वो ऐसा नहीं था बस सामान्य लिखने के लिए है, काफ़ी सारे विशिष्ट तथ्य यहाँ पर पूछे गए, अलग तरीके का करंट अफेयर इसमें आया था। जी एस जी के में आप देखिएगा कई सारे ऐसे तथ्य आए थे जो इवन कई बार स्टेट पीसीएस पे भी नहीं पूछे गए। पहले क्या होता था कि आपसे सलाह दी जाती थी कोई भी आपको यूपी ट्रिपल एस सी पेपर देना है किसी भी स्टेट पीसीएस का, जैसे यूपीपीएससी में है, मतलब यूपी का आपको पेपर देना है यूपी ट्रिपल एस सी का, तो यूपीपीएससी के पुराने सालों का पेपर लगा लो, बस उसी से हो जाएगा। जबकि ऐसा आप चीज़ें नहीं काम कर रही हैं। अब आप जो है कन्वेंशनल तरीके से यूपी ट्रिपल एस सी की तैयारी नहीं कर सकते हैं। सिर्फ यूपीपीएससी या फिर अन्य किसी एग्जाम्स के पीवाईक्यू लगाने से एग्जाम नहीं निकलेगा। आपको इसमें पूरे सिलेबस की तैयारी करनी पड़ेगी। बारह सौ बासठ का जो सिलेबस आया था उसकी पूरी इस तरीके से तैयारी करनी पड़ेगी कि आप जो है कट ऑफ निकाल सके जो ये गया था। इसमें जो नए जो चीज़ें डाली गई थी, जैसे आईओटी डाला गया था, internet of things, cyber security, उससे भी इस तरीके के क्वेश्चन आए थे। बॉटनेट अटैक के बारे में इसमें पूछा गया, एआई के बारे में पूछा गया, एल्गोरिदम्स के बारे में पूछा गया। ठीक है, तो ये सब हमने जो है बारह सौ बासठ वाले में अलग से पेड ग्रुप चला करके सारे नोट्स वगैरह दिए थे और उससे कई सारे क्वेश्चन आए भी थे।
एक बार फिर से स्टडी फॉर सिविल सर्विसेज जो है पचपन सौ बारह के लिए अपना मेंस का पेड ग्रुप शुरू कर रहा है। इसमें आप Junior assistant के मेंस पेपर की पूरी तैयारी कर सकते हैं। स्टडी फॉर सिविल सर्विसेज ने तीन बैचेस शुरू किए हैं पचपन सौ बारह मेन्स के लिए। ओनली स्टडी मटेरियल का ग्रुप आप ट्वेल्व हंड्रेड पे करके इसमें ले सकते हैं। सामान्य बुद्धि परीक्षण का कोई स्टडी मटेरियल नहीं होगा, इसमें प्रैक्टिस के लिए क्वेश्चंस दिए जाएंगे। जैसा बारह सौ बासठ में जिस तरह के क्वेश्चंस आए थे उस तरह के क्वेश्चंस का अभ्यास उसमें कर सकते हैं। हिंदी, सामान्य जानकारी, कंप्यूटर, उत्तर प्रदेश सामान्य ज्ञान, उत्तर प्रदेश करंट अफेयर का स्टडी मटेरियल इसमें मिल जाएगा, ठीक है, जिससे आप मैक्सिमम अंक अपने ला सकें। स्टडी मटेरियल का इसमें कमिटमेंट है, ट्वेल्व हंड्रेड में स्टडी मटेरियल है। फिर सेकंड ग्रुप है हमारा टेस्ट सीरीज का ग्रुप है। इसमें क्या होगा कि 25 टेस्ट हम लोग कराएंगे। हर टेस्ट में 100 क्वेश्चंस होंगे जो फुल लेंथ टेस्ट होगा, जैसे बारह सौ बासठ का पेपर आया था 100 क्वेश्चंस वाला, उसी पैटर्न पर। और 10 यहाँ पे टॉपिक वाइज टेस्ट होंगे। दो टॉपिक जीके के, दो मतलब दो टेस्ट जीके के 50 क्वेश्चंस वाले, दो रीजनिंग के, दो हिंदी के, दो कंप्यूटर के, दो कंप्यूटर जीके के, दो यूपी जीके के, इस तरीके के दिए जाएंगे आपको। थर्ड पेड ग्रुप हमारा ओनली PAID QUIZ का है। इसमें जैसे बारह सौ बासठ में क्वेश्चन आए थे जिस तरह के, वैसे करीब चार हज़ार क्वेश्चन की प्रैक्टिस इसमें कराई जाएगी आपको, जिससे आप अपने को मेंस पेपर के लिए तैयार कर सकें। तीनों ग्रुप अगर आप लेना चाहते हैं तो इसकी फीस ट्वेंटी फाइव हंड्रेड है। इसमें आपको टेस्ट सीरीज भी मिल जाएगी, कंप्लीट स्टडी मटेरियल भी मिल जाएगा और प्रैक्टिस के लिए क्विज भी मिल जाएगी। क्विज में चार हज़ार क्वेश्चन जो है अगले नब्बे दिवस में हम लोग कंप्लीट करेंगे। ये हमारा ग्रुप तीन तीन मंथ के लिए यहाँ पे चलेगा और उसी के भीतर, इसी अवधि के भीतर एग्जाम होने की पूरी उम्मीद बन रही है। आपको नोटिफिकेशन देखने को मिल सकता है। बाकी एग्जाम जो है प्रायोरिटी पर कराया जाना है यूपी ट्रिपल एस सी के द्वारा। जून एंड में, जुलाई में हमको एग्जाम होता वो देखने को मिल सकता है। जिस स्तर का पेपर आया था आपको कम से कम नब्बे सौ दिवस इसकी जम के तैयारी करना चाहिए, बिल्कुल ऑफिशियल लेटेस्ट सिलेबस के हिसाब से। सिर्फ पुराने क्वेश्चन पी वाई क्यू नहीं देखना है, पूरा सिलेबस के हिसाब से यहाँ पे स्टडी करना है। यूपी जी के, यूपी करंट अफेयर भी अब वैसे नहीं आ रहे जैसे पहले एक मैगजीन से हो जाते थे या फिर एक किसी बुक से हो जाते थे, वैसे नहीं, आपको डेप्थ में पढ़ना पड़ेगा। उत्तर प्रदेश के जो रामसर साइट हैं उसकी विशेषताएं क्या हैं, उत्तर प्रदेश के जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज़ हैं या फिर कितने नेशनल पार्क हैं, कब बने थे, किसके रिकमेंडेशन पर बने थे, ये सब चीज़ें। उत्तर प्रदेश उत्तराखंड जब अलग हुए तो क्या क्या चीज़ें शेयर की गई, ये सब जो डेप्थ में चीज़ें हमको स्टेट के बारे में पढ़ना है उस तरीके से तैयारी यहाँ पे होगी। कन्वेंशनल तैयारी नहीं हो सकती कि पुराने सवालों को ही लगा लीजिए, जो पुराने यूपी के पेपर्स में आए हुए हैं उन्हीं को लगा लीजिए, यूपी ट्रिपल एस सी का एग्जाम हो जाएगा। वैसे चीज़ें नहीं काम कर रही हैं। तभी आपने cut off भी देखा किस तरीके से गया था। आप हमारा पेड ग्रुप लेकर के पूरी तैयारी कर सकते हैं। इसमें आपको तैयारी भी करा दी जाएगी, स्टडी मटेरियल से प्रैक्टिस भी करा, करा दी जाएगी इसमें, और आप पूरी तैयारी कर सकते हैं इसमें। बाकी टर्म्स एंड कंडीशन GYAN SIR इसमें बता रहे हैं इस वीडियो के आगे हिस्से में, आप इसको देख करके पेमेंट करके ज्वाइन कर सकते हैं। आपको स्टडी मटेरियल मिल जाएगा और टेस्ट सीरीज मिल जाएगी और PAID QUIZ मिल जाएगी। अलग अलग लेना चाहें तो अलग अलग ले सकते हैं। ट्वेंटी फाइव हंड्रेड में पूरा आपको सब कुछ मिल जाएगा एक ही जगह पर। अगर स्टडी मटेरियल PAID QUIZ लेना है तो इसकी फ़ी एटीन हंड्रेड होगी और study material plus test series लेना है तो इसकी फ़ी एटीन हंड्रेड होगी। अगर आपको PAID QUIZ और टेस्ट सीरीज लेनी है, केवल स्टडी मटेरियल नहीं लेना है, तो इसकी फ़ी फिफ्टीन हंड्रेड होगी।
पेमेंट कैसे करना है और बाकी टर्म्स एंड कंडीशंस क्या क्या है वो चलिए समझ लेते हैं। देखिए, सबसे पहली बात तो पेमेंट से रिलेटेड कोई भी क्वेरी है आपकी तो ये हमारे तीन जो नंबर है eight five six four double eight zero five three zero, seven five two three eight six four four five five और nine six nine six zero six six zero eight nine, ये तीनों नंबर हमारे सेल्स मार्केटिंग टीम के हैं, पेमेंट के लिए आप लोग को गाइड कर देंगे। अदरवाइज ये जो चीजें हमने इन्फॉर्मेशन दी है, जैसे तीन यूपीआई आईडी दी है, एक बैंक अकाउंट दिया है, दो क्यूआर कोड दिए हैं, इनका यूज करके आप कहीं से भी किसी भी माध्यम से पेमेंट कर सकते हैं। सबसे पहले दिए भाई बैंक डिटेल, करंट अकाउंट है ये, ठीक है, तो पूरी इसमें आप जो है कैश कर सकते हैं, N E F T, I M P S, R T G S, तो ये इसमें कर सकते हैं डायरेक्टली, ठीक है। अगर आपको यूपीआई आईडीज करना है तो ये तीन हमारी यूपीआई आईडी दी है, study for civil services at the rate I D F C bank, S C S Gyan private limited at the rate I C I C I और S Gyan at the rate I C I C I. इसके अलावा अगर आपको मान लीजिए पेटीएम से करना है, फोन पे से करना है, गूगल पे से करना है, तो ये दो क्यूआर कोड है, इनमें आप डायरेक्टली यहाँ वीडियो से भी देख के स्कैन करके कर सकते हैं। बस ये ध्यान रखिएगा कि अगर आप ये वाला क्यूआर कोड से पेमेंट कर रहे हैं तो इसमें study for civil services at the rate I D F C लिखा जरूर आना चाहिए, ठीक है। और अगर आप ये वाला क्यूआर कोड से पे कर रहे हैं तो S C S Gyan private limited at the rate I C I C I लिखा जरूर आना चाहिए। देखिए पहली आईडी यहाँ पे ये वाली लिखी है, ठीक है, दूसरे क्यूआर की ये वाली आईडी है, एक एक्स्ट्रा आईडी है S Gyan at the rate I C I C I, ठीक है। तो ये सारी चीजें इसमें पेमेंट करना है कुल मिला के, ठीक। अब देखिए नो रिफंड की पॉलिसी है, सारे टर्म्स एंड कंडीशन समझ लेते हैं। सबसे पहला कि भाई नो रिफंड है इन एनी केस, ठीक है, नंबर चेंज नहीं होगा किसी भी केस में, ठीक है। हम एक एग्जाम के लिए एक ही ग्रुप चलाते हैं पूरा कमिटमेंट टारगेट रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ, तो ग्रुप के में स्विचिंग नहीं होगी कि एक ग्रुप से दूसरे ग्रुप में स्विच नहीं किया जा सकता है। वन टाइम पेमेंट ही करना पड़ेगा इसका, ठीक है। किसी भी तरह की कोई लाइव क्लास का कमिटमेंट नहीं है, हम सिर्फ वो तैयारी करवाते हैं जिससे सिलेक्शन लिया जा सके। हमारा सिर्फ और सिर्फ और सिर्फ मुद्दा यह है कि भाई हमारे जो कोर्सेज होते हैं उसमें सिर्फ और सिर्फ उतना कराया जाएगा जिससे कि सिलेक्शन लिया जा सके। जनरली जो भी प्रीलिम्स वाले ग्रुप्स होते हैं हमारे, उसमें यह होता है कि सबसे पहले एक स्ट्रेटेजी वीडियो दिया जाता है, फिर एक पेड ग्रुप में मटेरियल कैसे देखें, इन दोनों वीडियो में सारी स्टार्टिंग की बेसिक बातें बता दी जाती हैं। पहले आप इन दोनों वीडियो को देखिए, फिर उसमें प्रोसीड करना होता है। जिन लोग के पास डाउट क्लियरेंस या फिर डिस्कशन वाला हमारा ग्रुप होता है तो वहां पे उनको सारे डाउट क्लियरेंस होते रहते हैं। टेस्ट सीरीज का क्या फॉर्मेट रहता है, देखिए जो भी प्रीलिम्स वाली जितनी भी टेस्ट सीरीज होती है उसमें अगर टेलीग्राम में ग्रुप चल रहा है तो इस तरह से फॉर्मेट होता है कि भाई एक पेज है जैसे, तो एक तरफ क्वेश्चन होगा इंग्लिश मीडियम में, एक तरफ हिंदी मीडियम में। अब इंग्लिश विषय का अगर होगा तो वो इंग्लिश में ही रहेगा और हिंदी जो सब्जेक्ट वाला होगा तो वो वाला हिंदी में ही रहेगा, ठीक है। जनरली जो जीएस करंट के क्वेश्चन होते हैं इंग्लिश हिंदी में होते हैं। तो पहले उसमें क्वेश्चन नंबर वाइज अगर हुआ तो जैसे वन नंबर है तो इंग्लिश उसका वर्जन इधर, हिंदी उधर, इधर इंग्लिश इधर, हिंदी इधर, पूरे क्वेश्चंस होते हैं, फिर उसकी पूरी आंसर की होती है, वन का टू का भी थ्री का सी, इस तरह से, और फिर उसके बाइलिंगुअल में एक्सप्लेनेशन होते हैं जहां जहां जरूरी होते हैं। हमारी सारी पीडीएफ में ट्रैकर लगा हुआ है, इसको देखिए अगर आप टेलीग्राम में हमारे जो ग्रुप ज्वाइन करते हैं तो ये ध्यान रखिए कि जो भी पीडीएफ है उसको आप डाउनलोड कर सकते हैं, प्रिंट निकाल सकते हैं, लेकिन सिर्फ और सिर्फ अपने पर्सनल पर्पस के लिए, मतलब खुद की पढ़ाई करने के लिए, खुद को सिलेक्ट करवाने के लिए। इसको शेयरिंग वैसे अलाउड नहीं है, ना ही कहीं फ्री में, और ना ही इसका कोई कमर्शियल अगर पर्पस किया तो हमारी लीगल टीम जो भी हमारे पास कानूनी प्रावधान है उनके हिसाब से सख्त से सख्त एक्शन लेती है। तो टेलीग्राम में कोई भी आए भी तो भैया अपने पर्सनल के लिए यूज करें। सिंपल बात वही है कि भाई अगर सीरियस स्टूडेंट है, पढ़ाई करने का एम सिर्फ और सिर्फ सिलेक्शन लेना है, तुरंत स्टडी फॉर सिविल सर्विस का ग्रुप ज्वाइन करिए और जो है चालू कर लीजिए। सारी चीजें जितना हम देते हैं उतना उस ग्रुप के लिए जो भी कमिटमेंट बताए गए हैं वो सारी चीजें सफिशिएंट होती हैं। अच्छा, पेमेंट करने के बाद पांच डिटेल्स हमारे नंबर पे भेजनी होती हैं, जैसे आपका पूरा नाम, क्योंकि टेलीग्राम वाले सारे ग्रुप जो होते हैं वो टेलीग्राम उसके लिए नंबर चाहिए होता है आपका। जैसे व्हाट्सएप नंबर रजिस्टर हो जाता है अपने मोबाइल नंबर से, वैसे टेलीग्राम में हो जाता है। ग्रुप नेम जो भी आपको लेना हो, जो भी ऊपर बताया गया हो। पेमेंट प्रूफ मतलब आपने पेमेंट करने के बाद ये जो भी हमारे माध्यम है यूपीआई जो है, ये बैंक डिटेल, ये क्यूआर कोड, इनसे पेमेंट करने के बाद जो भी आपकी डिटेल है उसका स्क्रीनशॉट होना चाहिए पेमेंट प्रूफ के लिए, और बाकायदा रेफरेंस नंबर होना चाहिए बारह डिजिट का, क्योंकि हम क्रॉस चेक करने, क्रॉस चेक जरूर करेंगे, मतलब जोड़ने से पहले, जोड़ने के बाद भी क्रॉस चेकिंग होती है, तो इसीलिए सही प्रूफ ही भेजें। और प्लेस आपने जहां से पेमेंट किया है वो बैंक एक्चुअली है कहाँ पे, ये पांच चीजें आपको हमारे नंबरों पे ही भेजना होता है। ये तीन नंबर है हमारे, eight five six four double eight zero five three zero, eight seven five two three eight six four four five five, nine six nine six zero six six zero eight nine. इन्हीं पे WhatsApp कर देंगे अगर आप, तो पेमेंट करने के बाद छः घंटे से लेकर चौबीस घंटे के अंदर आपको सारी चीज़ें क्रॉस चेक करके ग्रुप में जोड़ दिया जाता है। जो कमिटमेंट्स हैं वो जब भी डेट बताई गई उसके हिसाब से मिलेंगे। एडमिशन कभी भी लिया जा सकता है, सीरियस छात्र हैं तो तुरंत आप एडमिशन ले सकते हैं।